Hello friends, मैं राकेश कुमार आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आप किस प्रकार से अपने मोबाइल फ़ोन से पे फ़ोन का अकाउंट बना सकते हैं, उसे किस प्रकार से kyc कर सकते हैं और उसे किस प्रकार आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सारी बातें हम आपको इस वीडियो में बताने जाने वाले हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन में प्ले स्टोर में जाएं और Phonepe app को अपने मोबाइल फ़ोन में download और इंस्टॉल कर लें। Download और इंस्टॉल होने के बाद आप इसे ओपन कर लें। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ एक ऑप्शन आपको दिखेगा रजिस्टर नाउ। रजिस्टर नाउ पर क्लिक करने के बाद आपसे कुछ परमिशन मांगा जाएगा। आप यहाँ अलाउ के ऑप्शन पर आप क्लिक करते जाएं। उसके बाद आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा जो आपको यहाँ Phonepe account पर लॉगिन होने के लिए कहा जाएगा। यदि आप पहले से Phonepe का अकाउंट आप बना रखे हैं तो अपना दस डिजिट का जो मोबाइल नंबर है आप यहाँ इंटर कर दें। उसके बाद आपने Phonepay account बनाते समय जो आप पासवर्ड आपने क्रिएट किया था वो आप यहाँ इसे फिल कर दें और लॉगिन के ऑप्शन पर आप क्लिक करके इस Phonepay account में आप इन हो जाएंगे। यदि आप Phonepay account पहली बार आप बना रहे हैं तो नीचे एक ऑप्शन है don't have Phonepe account, उस ऑप्शन पर आप क्लिक करके आप अपना Phonepay account क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए हम इस ऑप्शन पर हम क्रिएट कर लेते हैं। उसके बाद आप अपने यहाँ दस डिजिट का मोबाइल नंबर यहाँ डाल दें। उसके बाद आपके मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ फिल कर दें। उसके बाद अपना नाम यहाँ फिल कर दें। उसके बाद आप यहाँ नीचे देख रहे हैं ईमेल एड्रेस, तो चाहे तो अपना यहाँ अपना ईमेल एड्रेस दे सकते हैं और चाहे तो नहीं भी दे सकते हैं। उसके बाद आप नीचे एक ऑप्शन है आपको दिख रहा होगा चार डिजिट का पासवर्ड देने के लिए। ये पासवर्ड जो है अब जब भी आप Phonepay account पे आप आएंगे, लॉगिन होंगे तो इस पासवर्ड को आपको वहाँ ज़रूरत पड़ेगा, तो आप इसे याद ज़रूर रखें। उसके बाद आप नीचे एक ऑप्शन है कंटिन्यू, कंटिन्यू के बटन पर आप क्लिक कर दें। कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करने के बाद आपका जो Phonepe का अकाउंट जो है क्रिएट हो चुका है। उसके बाद आपके सामने इस तरह का Phonepe का होम पेज आ जाएगा जो आप यहाँ देख सकते हैं। ये आप अपना रिचार्ज इस ऐप के द्वारा कर सकते हैं, बिजली का बिल जमा कर सकते हैं, किसी के अकाउंट में आप पेमेंट कर सकते हैं और Phonepe के द्वारा आप रिचार्ज का जो ऑफर्स हैं आप उसका लाभ उठा सकते हैं।
बहुत सारे ऑप्शन हैं जो आप इस ऐप के द्वारा उसका पेमेंट कर सकते हैं, चाहे मोबाइल रिचार्ज हो, डीटीएच रिचार्ज हो, इलेक्ट्रिक का बिल हो, वाटर का पेमेंट हो, गैस का पेमेंट हो, किसी के अकाउंट में पेमेंट करना हो तो आप इस ऐप के द्वारा कर सकते हैं। ओला कैब को बुक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप Phonepe का आप यूज कर सकते हैं। तो चलिए हम इसे हम अपना बैंक अकाउंट से इसे जोड़ लेते हैं। जब आप इस होम पेज के ऊपर की ओर बढ़ेंगे तो आपको यहाँ तीन ऑप्शन दिखेंगे, add bank account, active wallet और ऐड न्यू कार्ड। तो सबसे पहले हम ऐड बैंक अकाउंट में हम क्लिक कर लेते हैं और अपने Phonepay पर अपने बैंक अकाउंट को ऐड कर लेते हैं। उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और आप उस बैंक को आपको सिलेक्ट करना होगा जिस बैंक में आपका खाता खुला हुआ है। तो हम नीचे की ओर बढ़ते हैं और अपने उस बैंक अकाउंट को हम यहाँ सेलेक्ट कर लेते हैं जिस बैंक में हमारा खाता है। उसके बाद आपको उस नंबर को सिलेक्ट करना होगा जो नंबर आपने बैंक अकाउंट में दिया था, बैंक में दिया था। उसके बाद आपको यहाँ कंटिन्यू का ऑप्शन है नीचे, उसे आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए हमने इसे क्लिक कर दिए हैं। उसके बाद आपको कुछ एसएमएस चार्जेस जो कटते हैं आपको यहाँ दिख जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ सेव का एक ऑप्शन आपको दिख जाएगा और उस सेव के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। सेव के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का ये कंटिन्यू हो जाएगा। कंटिन्यू होने के बाद आपको यहाँ आपका बैंक आपको दिख जाएगा, कौन सा बैंक में आपका अकाउंट है, ब्रांच आईएफएससी कोड दिख जाएगा। आपने पहले से आपने कोई यूपीआई बना रखा है तो आपको यहाँ दिख जाएगा। उसके बाद आप नीचे देखेंगे चेक अमाउंट बैलेंस, आप अपने बैंक अकाउंट का जो बैलेंस है आप यहाँ इस ऑप्शन पर क्लिक करके अपने बैंक अकाउंट का जो राशि है आप देख सकते हैं। तो चलिए हम इसे क्लिक कर लेते हैं। आप देख रहे हैं कि यह लोडिंग हो रहा है और कुछ ही देर में आपको जो बैलेंस है आपका बैंक अकाउंट का आपको यहाँ दिख जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि हमारा जो बैंक बैलेंस है यहाँ दिखा रहा है, तो हमने इसे ब्लर कर रखा है, तो हम इसे यहाँ क्लोज के ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। दूसरा ऑप्शन है सेंड मनी टू कॉन्टैक्ट। आप यहाँ से अपने दोस्त यारों को अपने किसी भी कॉन्टैक्ट पर आप किसी को भी पैसा भेज सकते हैं, उसके भीम यूपीआई पे भेज सकते हैं या उसके अकाउंट पे पैसा भेज सकते हैं। तो चलिए हम दूसरा ऑप्शन पर चलते हैं, एक्टिव वॉलेट पर। इस ऑप्शन पर हम इसे क्लिक कर लेते हैं। अपने वॉलेट में पैसा रखने से पहले आपको यहाँ अपने Phonepay account को kyc करना होगा, तो हम प्रोवाइड पर क्लिक कर लेते हैं।
उसके बाद यहाँ आपको कंप्लीट kyc का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। आप यहाँ डॉक्यूमेंट्स में आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, driving licence, NREGA job card, central government ID number, voter ID number, state government ID number, passport, PAN card. इन ऑप्शनों में से आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ अपना पैन कार्ड हम यहाँ सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पैन नंबर जो होता है आपको यहाँ देना होगा। तो हम अपना यहाँ पैन नंबर यहाँ डाल देते हैं। और उसके बाद नीचे एक ऑप्शन है पैन, जो नेम होल्डर नेम है वो आपको देना होगा। तो हम अपना यहाँ अपना नाम दे देते हैं। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन है वेरीफाई, इस वेरीफाई के ऑप्शन पर हम इसे क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद आपको यह kyc जो है सक्सेसफुल हो जाएगा। और यहाँ आपको यहाँ दिखा रहा है मंथली ट्रांजैक्शन लिमिट है जो है दस हज़ार तक है। आप यहाँ दस हज़ार से ज़्यादा आप ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ डन के ऑप्शन पर हम क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ ऐड न्यू कार्ड, इस ऑप्शन पर आप क्लिक कीजिएगा तो अपना डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड को आप यहाँ ऐड कर सकते हैं। तो आप चाहे इसे ऐड भी कर सकते हैं, अन्यथा नहीं भी कर सकते हैं। तो आप यदि ऐड करना चाहते हैं तो अपना कार्ड जो नंबर होता है, एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड जो होता है, उसके फ्रंट में एक सोलह डिजिट का कोड होता है, आप यहाँ इंटर कर दें। उसके बाद यहाँ उसके नीचे लिखा होगा एक्सपायरी डेट, तो आप यहाँ मंथ और ईयर वहाँ डाल दें। उसके बाद सीवीवी कोड जो होता है आपके डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड के पीछे में थ्री डिजिट का एक कोड होता है, जो काला पट्टी के बगल में थ्री डिजिट का कोड होता है, वह यहाँ आप फिल कर दें। उसके बाद आप यहाँ इसे ऐड पर क्लिक करके अपने डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड को यहाँ ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप Phonepe का account आप बना सकते हैं, उससे आप शॉपिंग वगैरह और बिल पेमेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।